ये स्थिति है शुद्ध अर्धचालक की। शुद्ध अर्धचालक यानी कि निज अर्धचालक की चालकता बहुत कम होती है और वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉनों को चालन बैंड में पहुंचाने के लिए ताप की आवश्यकता होती है, यानी शुद्ध अर्धचालक की चालकता ताप पर निर्भर करती है। इस कमी को दूर करने के लिए अर्धचालक की चालकता को बढ़ाने के लिए अर्धचालक में कुछ पदार्थ मिलाए जाते हैं। इन परमाणुओं को अपमिश्रक कहते हैं और शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने की प्रक्रिया को डोपिंग यानी कि अपमिश्रण कहा जाता है। ये जो डोपिंग प्रक्रिया है ये दो प्रकार से होती है। शुद्ध अर्धचालक में या तो हम पंच संयोजी यानी कि फिफ्थ ग्रुप के परमाणु मिलाते हैं, जैसे कि आर्सेनिक, एंटीमनी और फास्फोरस, या फिर हम इसमें त्रिसंयोजी परमाणु यानी कि तीसरे समूह के एलिमेंट जैसे कि बोरॉन, इंडियम और एल्यूमिनियम मिलाते हैं। और इस प्रकार जो बाह्य अर्धचालक होते हैं, जो अशुद्ध अर्धचालक होते हैं, वो दो प्रकार में बंट जाते हैं। जिसमें कि पंच संयोजी अशुद्धि मिलाई जाती है उसे हम कहते हैं एन प्रकार के अर्धचालक, और जिसमें त्रिसंयोजी अशुद्धि मिलाई जाती है उसे हम कहते हैं पी प्रकार के अर्धचालक। पंच संयोजी अशुद्धि मिलाने से क्या होता है और त्रिसंयोजी अशुद्धि मिलाने से क्या होता है, इसके लिए हम शुद्ध जर्मेनियम या सिलिकॉन के स्ट्रक्चर को समझते हैं। प्योर जर्मेनियम या सिलिकॉन का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार सा होता है। ये सुंदर सा रंगोली के जैसे दिखने वाला स्ट्रक्चर सिलिकॉन या जर्मेनियम पदार्थ का है। यदि हम सिलिकॉन या जर्मेनियम परमाणु के एटॉमिक नंबर को देखें तो सिलिकॉन होता है 14 और जर्मेनियम होता है 32। इन दोनों ही परमाणु के बाह्य कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? चार, यानी कि इनमें चार संयोजी इलेक्ट्रॉन हैं। अब ये चार संयोजी इलेक्ट्रॉन का त्याग करें या ग्रहण करें, क्योंकि किसी भी परमाणु को स्टेबल होने के लिए या तो उसको ऑक्टेट कंप्लीट करना है या तो डुप्लेट कंप्लीट करना है। या तो ये चार इलेक्ट्रॉनों का त्याग करेगा या चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा। चार इलेक्ट्रॉन का त्याग करना और ग्रहण करना दोनों में उतनी ही ऊर्जा लगती है, इसलिए ये परमाणु ना तो इलेक्ट्रॉनों का त्याग करते हैं और ना ही इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करते हैं, बल्कि ये अपने ही परमाणु के साथ, एक पड़ोस के सिलिकॉन परमाणु के साथ ये सहसंयोजक बंध बना लेते हैं। जर्मेनियम जर्मेनियम के बीच में सहसंयोजक बंध, सिलिकॉन सिलिकॉन के बीच में सहसंयोजक बंध बन जाता है। और जब सहसंयोजक बंध बनता है तो हम जानते हैं कि एक बंध दो इलेक्ट्रॉनों से मिलकर बनता है।
इस प्रकार एक सिलिकॉन का परमाणु अपने पास के चार सिलिकॉन परमाणु के साथ सहसंयोजक बंध बनाकर अपने अष्टक को कंप्लीट कर लेता है और इस प्रकार का ये सुंदर सा चित्र हमको नजर आता है। ये सिलिकॉन के लिए भी, जर्मेनियम के लिए भी। यहाँ पर मैंने प्लस फोर इसलिए लिखा है सेंटर में क्योंकि ये दोनों की वैलेंसी प्लस फोर है। ये चार का त्याग कर सकते हैं, चार को ग्रहण भी कर सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे प्लस फोर लिख दिया क्योंकि ये कौन सा बंध बना रहे हैं, सहसंयोजक बंध। यहाँ पे एक परमाणु के चारों ओर चार परमाणु मिल गए हैं और ये सेंटर वाले का अष्टक कंप्लीट हो गया। इसी प्रकार सारे बाकी परमाणु भी अपने आसपास के चार परमाणुओं से सहसंयोजक बंध बनाएंगे और अपने अष्टक को पूर्ण कर लेते हैं। अब जब ऐसे परमाणु वाले क्रिस्टल में इम्प्यूरिटी मिला दी जाती है, जैसे कि मैंने बताया दो प्रकार की इम्प्यूरिटी, हम पहले पढ़ते हैं जब पंच संयोजी इम्प्यूरिटी मिलाई जा रही है। माना कि हमने यहाँ पर एक पंच संयोजी इम्प्यूरिटी मिला दी, यहाँ पर एक आर्सेनिक परमाणु ला के रख दिया। पंच संयोजी परमाणु में बाह्य कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? पाँच। तो यहाँ पर इस आर्सेनिक के जो चार इलेक्ट्रॉन हैं, ये चार सहसंयोजक बंध में तो भाग ले लेंगे, पर इसका एक इलेक्ट्रॉन ये अभी भी बचा हुआ है। ये ना तो सहसंयोजक बंध में भाग लिया है और ना ही ये आर्सेनिक परमाणु से अलग है, मतलब ये मुक्त भी नहीं हुआ है। तो ये ऐसा इलेक्ट्रॉन जो कि ना मुक्त हुआ है और ना ही बंधन में भाग लिया है, ये इलेक्ट्रॉन अपनी एक नई ऊर्जा स्तर बनाते हैं। ये नई ऊर्जा स्तर कहाँ पर बनेगी? यदि हम बैंड डायग्राम देखें ऐसे अशुद्ध अर्धचालक का जिसमें पंच संयोजी परमाणु मिलाया गया है, तो यहाँ पर ये संयोजी बैंड जो है, संयोजकता बैंड जो है, ये इलेक्ट्रॉनों से भरा हुआ है। चालन बैंड बिल्कुल खाली है यहाँ पर। और यहाँ पर देखें तो एक ऊर्जा स्तर हमको चालन बैंड के नीचे नज़र आता है, जिसमें चालन बैंड और इस ऊर्जा इस ऊर्जा स्तर के बीच में बहुत ही कम ऊर्जा का अंतराल है। ये जो नया ऊर्जा स्तर बना है इसे हम कहते हैं दाता ऊर्जा स्तर, और ये ऐसे इलेक्ट्रॉनों का ऊर्जा स्तर है जो कि अशुद्ध इलेक्ट्रॉनों की अधिकता के कारण बने हुए हैं। जब हमने अशुद्ध परमाणु मिलाया, चार इलेक्ट्रॉन बंधन में भाग ले लिए, पर एक इलेक्ट्रॉन जो ना बंधन में भाग लिया था और ना वही वो परमाणु से मुक्त हुआ था, वही इलेक्ट्रॉन इस लेवल में भरा जाता है।
जितने भी परमाणु इस प्रकार के हम मिलाते जाएंगे उतने ही इलेक्ट्रॉनों की अधिकता बढ़ती जाएगी। इलेक्ट्रॉनों की अधिकता बढ़ रही है, इसलिए यहाँ पर जो आवेश वाहक हैं, जो बहुसंख्यक आवेश वाहक हैं, वो नेगेटिवली चार्ज होंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कौन सा चार्ज होता है? नेगेटिव चार्ज होता है। इसीलिए पंच संयोजी मिलाए गए, पंच संयोजी अशुद्धि परमाणु मिलाए गए अर्धचालक को हम एन प्रकार का यानी कि नेगेटिवली, नेगेटिव टाइप का अर्धचालक कहते हैं। N refers to negative type. और ये सारे इलेक्ट्रॉन इस ऊर्जा स्तर में भरे जाएंगे जिसे हम दाता ऊर्जा स्तर कहते हैं। और इस प्रकार के पंच संयोजी अशुद्धि परमाणु को हम कहते हैं दाता अशुद्धि, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन देने का काम करते हैं। यदि हम त्रिसंयोजी परमाणु मिलाते हैं, इसी शुद्ध सिलिकॉन में बोरोन यदि हम मिला देते हैं तो बोरोन में कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे? ये तो थर्ड ग्रुप का, तीसरे समूह का एलिमेंट है, तो इसमें टोटल तीन इलेक्ट्रॉन होंगे। तो तीन इलेक्ट्रॉन तो सहसंयोजक बंध में भाग ले लिए। एक जर्मेनियम के पास चार संयो-, सहसंयोजक बंध है, तीन में तो इस बोरोन ने भाग ले लिया, लेकिन जो चौथा बंध था वहाँ पर इलेक्ट्रॉन की रिक्तता हो जाएगी। और इस इलेक्ट्रॉन की रिक्तता को हम किस नाम से जानते हैं? ये होते हैं होल। तो यहाँ पर इस बंधन में एक इलेक्ट्रॉन की जगह खाली हो जाती है जिसे हम कहते हैं होल। इस प्रकार यहाँ पर धनात्मक आवेश वाहक होल होने के कारण इस प्रकार के बने अशुद्ध अर्धचालक को हम पी प्रकार का, पॉजिटिव प्रकार का अर्धचालक कहते हैं। इस पॉजिटिव प्रकार के अर्धचालक में होल होने के कारण ये होल अब क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करेंगे। जहाँ से भी इलेक्ट्रॉन अपनी ओर आकर्षित होंगे उस जगह पर एक होल यानी कि कोटर यानी कि वीवर बन जाता है और इस प्रकार ये होल यहाँ पर चालन का काम करते हैं। अब ये होल को हम कहाँ दर्शाते हैं? इसका यदि बैंड डायग्राम देखें तो हमारे पास है valence band, conduction band. Valence band वैसे ही इलेक्ट्रॉनों से भरा हुआ, कंडक्शन बैंड यहाँ पर खाली। और ये जो होल है ये क्या काम कर रहा है? ये इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करने का काम कर रहा है। कहाँ से आकर्षित कर रहा है? जो सहसंयोजक बंध में इलेक्ट्रॉन है उसी को तो ये अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। इसलिए ऐसे होल को एक अलग ऊर्जा स्तर में दर्शाया जाएगा जिसको हम बनाते हैं वैलेंस बैंड के पास, और इसको हम बोलते हैं ग्राही ऊर्जा स्तर, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने का काम कर रहा है। और ऐसे मिलाए गए त्रिसंयोजी अशुद्धि को हम कहते हैं ग्राही अशुद्धि, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करते हैं।
तो ये जस्ट बनाए जाएँगे वैलेंस बैंड के ऊपर। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो ग्राही ऊर्जा स्तर बना है होल का और वैलेंस बैंड, इनके बीच में अंतर बहुत ही कम होता है।
अब हम निज अर्धचालक और अपद्रव्य अर्धचालक यानी कि बाह्य अर्धचालक में अंतर देखते हैं। ये चतुर निज अर्धचालक, अपद्रव्य अर्धचालक, ये चतुर्थ संयोजी शुद्ध अर्धचालक होते हैं। ये त्रिसंयोजी या पंच संयोजी अपमिश्रक मिलाने से प्राप्त अर्धचालक होते हैं। इनकी विद्युत चालकता कम होती है, इनकी विद्युत चालकता अधिक होती है। इनकी विद्युत चालकता ताप पर निर्भर करती है। इनकी विद्युत चालकता ताप के साथ साथ अपमिश्रक अशुद्धि की सांद्रता पर निर्भर करती है। इनमें होलों की संख्या इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होती है। एन प्रकार के अर्धचालक में होलों की संख्या इलेक्ट्रॉनों की संख्या से कम तथा पी प्रकार के अर्धचालक में होलों की संख्या इलेक्ट्रॉनों की संख्या से अधिक होती है।
अब दोनों को यदि हम कंपेयर करें तो पी प्रकार में इलेक्ट्रॉनों की अधिकता थी और एन प्रकार में होल थे। होल इलेक्ट्रॉनों को वैलेंस बैंड से अपनी ओर आकर्षित करने का काम कर रहे थे, यानी कि वैलेंस बैंड में अब क्या बच जाएगा? वैलेंस बैंड में बच जाएँगे होल। एन प्रकार में हम देखें तो जो ग्राही परमाणु था, यानी जो ग्राही ऊर्जा स्तर था, वो इलेक्ट्रॉन देगा किसको? चालन बैंड को। तो चालन बैंड में पहुँच जाएँगे इलेक्ट्रॉन। तो इस प्रकार यदि हम एन प्रकार के अर्धचालक का डायग्राम देखें तो उसमें कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन पहुँच जाते हैं और वैलेंस बैंड में हो जाता है होल। तो अर्धचालक में चालन का काम केवल मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं करते। यदि हम पी प्रकार में देखें तो चालन बहुसंख्यक आवेशवाहक होल के कारण होता है और एन प्रकार में चालन का काम बहुसंख्यक आवेशवाहक इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। इलेक्ट्रॉन मतलब वो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। यहाँ पर मैंने बहुसंख्यक आवेशवाहक शब्द यूज़ किया है, इसलिए यूज़ किया है क्योंकि जब हम अशुद्ध अर्धचालक की बात करें तो उसमें दोनों प्रकार के आवेशवाहक मौजूद होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स भी होता है और होल्स भी होते हैं, पर एक बहुसंख्यक होते हैं और दूसरे अल्पसंख्यक होते हैं। चालन का काम कौन करेगा? बहुसंख्यक।
तो एन प्रकार में नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन बहुसंख्यक है, वो चालन करेंगे। पी प्रकार में पॉजिटिवली चार्ज होल बहुसंख्यक है तो वो चालन का काम करते हैं। इस प्रकार यदि हम देखें तो पी प्रकार और एन प्रकार दोनों ही अशुद्ध अर्धचालक में चालन की प्रक्रिया अलग-अलग तरीके से होती है। इस प्रकार हमने अशुद्ध अर्धचालक को बैंड डायग्राम के आधार पर देखा।
अब हम एन प्रकार के अर्धचालक और पी प्रकार के अर्धचालक में अंतर देखते हैं। एन प्रकार का अर्धचालक, पी प्रकार का अर्धचालक। निज अर्धचालक के निज अर्धचालक में पंच संयोजी तत्व जैसे आर्सेनिक, एंटीमनी, फास्फोरस आदि अशुद्धियाँ मिलाने पर एन प्रकार का अर्धचालक प्राप्त होता है। निज अर्धचालक में त्रिसंयोजी तत्व जैसे इंडियम, बोरॉन, एल्यूमिनियम आदि की अशुद्धियाँ मिलाने पर पी प्रकार के अर्धचालक प्राप्त होते हैं। इनमें इलेक्ट्रॉन बहुसंख्यक आवेशवाहक और होल अल्पसंख्यक आवेशवाहक होते हैं। इनमें होल बहुसंख्यक आवेशवाहक एवं इलेक्ट्रॉन अल्पसंख्यक आवेशवाहक होते हैं। इनमें इलेक्ट्रॉन घनत्व होल घनत्व से अधिक होता है। इनमें होल घनत्व इलेक्ट्रॉन घनत्व से अधिक होता है। इनमें चालन बैंड की तली के नीचे दाता ऊर्जा स्तर होता है। इनमें संयोजकता बैंड के शीर्ष के ऊपर ग्राही ऊर्जा स्तर होता है।
अब इनकी कार्य विधि को समझने के लिए हम वापस इसके स्ट्रक्चर को देखते हैं। जैसे कि मैंने आप लोग को बताया अभी कि एन प्रकार में एक दाता शुद्धि मिलाई जाती है जो कि इलेक्ट्रॉन देने का काम करती है, और इसकी चालकता को बढ़ाने के लिए हम क्या करेंगे, अशुद्धि परमाणु बढ़ाते जाएंगे। जितने अशुद्धि, अशुद्धि परमाणु बढ़ते जाएंगे उतनी उसकी चालकता बढ़ते जाएगी। इसका स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार होगा। कोई भी स्थायी परमाणु उदासीन होता है क्योंकि उसमें प्रोटॉनों की संख्या और इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर होती है। जब कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन का त्याग कर देता है तो उसमें ऋण आवेश में कमी आ जाती है, या तो हम ये कह सकते हैं धन आवेश की संख्या बढ़ जाती है, इसलिए वो परमाणु धनात्मक आयन बन जाता है। और वैसे ही जब कोई परमाणु इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण कर लेता है तो उसमें ऋण आवेश की संख्या बढ़ जाती है, तो वो परमाणु ऋणात्मक आयन बन जाता है। इसी प्रकार जब हम एन प्रकार के अशुद्धि मिलाते हैं तो वो इलेक्ट्रॉन का त्याग कर रहा है, उसको उस इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत नहीं है। ये ऐसे इलेक्ट्रॉन हैं जो संयोजकता, जो कंडक्शन बैंड के नीचे अपना ऊर्जा स्तर बनाए हुए हैं, और ये ऊर्जा स्तर लगभग जो डिफरेंस होता है वो 0.01 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है, मतलब बहुत ही कम। उतनी ऊर्जा में वो इलेक्ट्रॉन का त्याग कर देते हैं और कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं।
कंडक्शन बैंड में जा रहे हैं, इसका मतलब वो मुक्त इलेक्ट्रॉन बन जा रहे हैं, वो परमाणु से मुक्त हो जा रहे हैं। तो वो जो परमाणु अशुद्धि हमने मिलाया था वो बन जाता है धनात्मक आयन, या फिर वो बन जाता है दाता आयन, जो कि होता है धनात्मक। इसलिए जब हम इसका स्ट्रक्चर देखें तो इस प्रकार का हमको दिखेगा। इसमें मैंने बड़े गोले बनाए हैं जिसमें धन लिखा है, और ये जो बड़े गोले हैं वो धनात्मक दाता पर आयन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और साथ ही यहाँ पर बनेंगे इलेक्ट्रॉन, क्योंकि वो धनात्मक आयन कब बना? जब उसने इलेक्ट्रॉन का त्याग किया। तो एक परमाणु ने एक इलेक्ट्रॉन का त्याग किया, इसलिए एक परमाणु के साथ हमने एक इलेक्ट्रॉन बनाया है। इसी प्रकार जितने ही अशुद्धि परमाणु हमने मिलाए हैं वो सारे बन जाएंगे धनात्मक आयन, यानी धनात्मक दाता अशुद्धि आयन बन जाएंगे, और उनके साथ उतने ही इलेक्ट्रॉन मौजूद होंगे। इसलिए तो हम कहते हैं कि अगर अर्धचालक की चालकता बढ़ाना है तो अशुद्धि भी अधिक मिलानी होगी। यहाँ पर धनात्मक आयन के साथ इलेक्ट्रॉन है, लेकिन यहाँ पर कुछ होल भी होंगे, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि होल भी वहाँ पर मौजूद होते हैं, भले ही वे अल्पसंख्यक क्यों ना हो, लेकिन उनका भी बहुत अधिक महत्व होता है। जब हम इसकी कार्यविधि को आगे समझेंगे तो हम देखेंगे कि जो अल्पवाहक भी होते हैं वो भी किसी स्थिति में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसी प्रकार जब हम पी प्रकार के अर्धचालक का स्ट्रक्चर देखें तो वो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण कर रहा है, क्योंकि होल बन जा रहे हैं तो वो बाजू के इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर रहा है। उस स्थिति में यदि वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा तो वो ऋणात्मक आयन बन जाएगा। और इस प्रकार जब हम उसको स्ट्रक्चर के रूप में दर्शाएं तो हमने ये बड़े गोले में माइनस का साइन लिखा है, ये ऋणात्मक ग्राही अशुद्धि आयन है, और एक ऋणात्मक ग्राही अशुद्धि आयन के साथ एक होल भी है, क्योंकि वो होल के, होल के कारण ही तो वो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर रहा है। जितने अशुद्धि होंगे ग्राही उतने ही होल वहाँ पर मौजूद होंगे। और इस पी प्रकार के अर्धचालक में कुछ अल्पसंख्यक आवेशवाहक भी होंगे, इलेक्ट्रॉन भी होंगे, जो कि किसी स्थिति में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाते हैं।